लग रहा है क्लच होजिंग में, देख रहे हो ये ब्रांड न्यू क्लच होजिंग, पूरा डिटेल। पल्सर चाहे 15 साल पुरानी हो, चाहे वो 10 साल पुरानी हो, चाहे 17 साल पुरानी हो, चाहे 20 साल पुरानी हो, या 2002 मॉडल हो, या 2004 मॉडल हो, 2006 मॉडल हो, यार गाड़ी के अंदर ना अगर मजा ना आया ना तो मजा नहीं आता चलाने का। पल्सर गाड़ी 150 सीसी DTSI digital उस पार पिनवर्क ये गाड़ी मेरे पास आई है और ये काफी ज्यादा पुरानी है। इसमें रिम वाला मॉडल आप देखिए हो, इस गाड़ी में 2 प्लग है, रिम लगे हुए हैं और सेल्फ इस गाड़ी में नहीं है, सेल्फ की मोटर नहीं दे रखी हुई। अगर आप इस गाड़ी में सेल्फ की मोटर लगाना चाहते हो तो बहुत ही आसान है, सेल्फ की मोटर लग सकती है। बट मैं आपको बता दूं, इस गाड़ी के लिए मैंने दोबारा दोबारा ये दूसरी बार इसका इंजन खुल रहा है और दूसरी बार इंजन इसलिए खुल रहा है क्योंकि भाई पहली बार जब ये मेरे पास गाड़ी आई थी तो इसमें मैंने काफी सारे सामान चेंज कर दिए, उसके बाद भी इंजन की आवाज में इतना ज्यादा मुझे फ्लो अच्छा नहीं मिला है। पहला जो मैं आपको पॉइंट बताना चाहूंगा ये है कि अगर मैं पूरा इंजन खोल रहा हूं तो मैंने इसमें क्या क्या सामान चेंज कर दिया, मैं बता देता हूं। इसमें मैंने बैलेंसर गियर चेंज कर दिया है। बैलेंसर गियर यहाँ इधर की तरफ होता है जो गाड़ी के इंजन की वाइब्रेशन को कंज्यूम करने में मदद करता है, इंजन की रिफाइन करता है, इंजन के साउंड को बहुत ज्यादा अच्छा करता है। दूसरा, मैंने इसके रॉकर चेंज कर दिया, मैं आपको दिखा देता हूँ, दिखा दिखा के समझाऊंगा। ये देखो रॉकर चेंज किया, बजाज के जेन्युइन रॉकर डाले मैंने इसके अंदर, देख रहे हो ये दोनों रॉकर नए डाले हैं, पूरे कंप्लीट रॉकर सेट। बहुत ही कम ऐसे मैकेनिक है जो अपनी गाड़ी में डालते हैं, सिर्फ आवाज को लेकर ध्यान रखते हुए। लोग क्या करते हैं, मैकेनिक पिस्टन डाल के हाँ भाई काम छुट्टी, काम से टेंशन खत्म, इतनी पुरानी गाड़ी में कौन डालेगा रॉकर, तो ये होता है। तो मैंने इसके अंदर रॉकर भी डाले इंजन की आवाज को लेकर। उसके अलावा भाई इसके अंदर ये देखो, इसके अंदर पूरी कंप्लीट केम शाफ्ट नहीं डली है। देखो भाई इसकी केम शाफ्ट की हालत एकदम ब्रांड न्यू केम शाफ्ट है, ठीक है, रिंग पिस्टन विस्टन सब ये मतलब इसका ये देखो ये सारा कुछ इसमें नया डाला हुआ है, ठीक है। उसके अलावा इसकी टाइमिंग चेन, ये टाइमिंग चेन होती है, ये टाइमिंग चेन गाइड है, ये टेस्नर है। मैंने इसमें ब्लॉकेट नहीं डाली क्योंकि इस गाड़ी के अंदर ब्लॉकेट मेरे को लगता नहीं है डालना समझदारी है। पुरानी गाड़ी है, पिस्टन मैं अपने हिसाब से बोर कराऊंगा क्रॉस बोरिंग के अकॉर्डिंग, तो गाड़ी का पिस्टन बहुत अच्छे से काम करेगा। अगर आपके पास भी कोई पुरानी गाड़ी है और आप उसको लंबे टाइम तक के लिए बढ़िया रखना चाहते हो तो आप भी पिस्टन में क्रॉस बोरिंग करा के 25 या 50 नंबर का पिस्टन चला सकते हो गाड़ी के अंदर। अब ये काम होने के बाद मैंने इसके अंदर कार्बोरेटर भी चेंज किया है। ये कार्बोरेटर है, ये जेन्युइन बजाज का मैंने डाला है, मैं दिखा देता हूँ। ये देखो यहाँ बारकोड लगा हुआ है और ये हमारा इसका पार्ट नंबर है कुछ इस तरीके से, और ये पूरा कार्बोरेटर मैंने इसमें नया डाला है। ये बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है, इसीलिए मैंने इसमें नया डाला है कार्बोरेटर। उसके अलावा मैंने इसमें HT coil डाली है। जो HT coil होती है ना, हाई टेंशन कॉइल, वो हाई टेंशन कॉइल बिल्कुल बेकार थी। हीरो होंडा स्प्लेंडर की कॉइल इसमें डाल रखी थी। वैसे हीरो होंडा स्प्लेंडर की कॉइल इसमें डल जाती है, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है, पर इसमें वो गलत होती है, मुझे सही नहीं लगा तो मैंने इसको चेंज कर दिया इसकी कॉइल के लिए। अब बात आती है यहाँ पे मेन मुद्दे की कि मैंने इसका इंजन दोबारा खोला किस बात को लेकर। देखो यार मैं बता देता हूँ, जब इतना सारा सामान हमने गाड़ी का चेंज कर दिया उसके बाद भी गाड़ी में क्या हो रहा था, गाड़ी में आवाजें आ रही थी अजीब अजीब। अब वो आवाजें मुझे कहाँ की लगी, मैंने इसमें क्लच होजिंग अभी चेंज नहीं किया है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये कुछ ऐसा सामान है इसका, ये देखो ये सामान है इस गाड़ी का, और इस सामान के अंदर ये देखो इसका क्लच होजिंग है और ये क्लच होजिंग इसका यहाँ पे कट लगा रखे हैं, ठीक है। तो ये कट लगा रखे होते हैं ये ऑयल लुब्रिकेशन के लिए, ताकि अच्छा फ्लो रहे ऑयल लुब्रिकेशन का और क्लच प्लेटें जल्दी खराब ना हो, इसलिए लगाए जाते हैं। बट मेरे मन में ये आ रहा है, शंका आ रही है कि इसका क्लच होजिंग भी खराब है, ये मुझे चेंज करना पड़ सकता है। काफ़ी सारे मैकेनिक होते हैं आवाज़ को लेकर वो कॉम्प्रोमाइज़ कर जाते हैं, पर मैं बता दूं अगर पुरानी गाड़ियों का इंजन मान रहे हैं और पुरानी गाड़ियों के इंजन में वैसा फ्लो नहीं है जैसा एक नई गाड़ी निकलती है शोरूम से यही वाला मॉडल, तो यार मजा किस बात का है ना। हाँ थोड़ा बहुत फर्क आता है, पुरानी और नई का फर्क पड़ता है, पर एक मजा आना चाहिए गाड़ी में। तो ये क्लच होजिंग जो है इसको आवाज़ को चेंज करना पड़ रहा है मुझे आवाज़ के लेकर, क्योंकि क्लच होजिंग में यहाँ से कोई दिक्कत नहीं आती। देखो बता देता हूँ, क्लच होजिंग में दो पैटर्न होते हैं, अगर यहाँ से अंदर से कट जाएगा तो गियर अटकेंगे और यहाँ से कट जाएगा तो गाड़ी में साएं साएं करके आवाज आएगी, ठीक है, ये वाली आवाज आएगी कटने पर। तो इन दोनों ही पैटर्न होते हैं। अगर ये वाला हिस्सा कट रहा है तो अलग से चेंज होकर मिल जाता है, बट अगर ये वाला चेंज होना है, मतलब ये वाला कट गया है तो ये अलग से चेंज नहीं मिलता है, पूरा ही कंप्लीट क्लच होजिंग आपको नया डालना पड़ेगा। तो अभी हमने ऑर्डर दिया, देखें कब तक आ जाएगा। मान लो दोस्तों देखो इसी गाड़ी को देख लो, इसका भी इंजन का काम हो रहा है, पर इसमें भी मुझे आवाज नहीं आई, इंजन की मजा, एक इंजन में आवाज में मजा नहीं आया, तो मैंने क्या करा इसका क्लच होजिंग निकाल के नया मंगवा दिया। देखो ब्रांड न्यू क्लच होजिंग है ये, इसका तो आ गया, पर वो पुरानी गाड़ी है, इसमें थोड़ा सा टाइम लग रहा है क्लच होजिंग में। देख रहे हो ये ब्रांड न्यू क्लच होजिंग है और ये प्राइमरी गियर में डलवा रहा हूँ, ये दोनों चीजें इस गाड़ी में डलवा रहा हूँ। दोबारा मैंने गाड़ी का इंजन खुलवाया, देख रहा हूँ दोबारा पूरा क्लच खुलवाया इसका मैंने, क्यों? क्योंकि ताकि गाड़ी के अंदर जो मजा है वो आपको मिले प्रॉपर तरीके से। ये देखो, और जेन्युइन बजाज का मंगवाया मैंने, ये देखो इस तरीके से। इसकी देखो MRP देखो यार, इसकी काफ़ी ज़्यादा हद तक महंगी MRP है। और ये देखो मैंने इसके अंदर ये मंगवाया है, इसके अंदर अलग से ये पुर्जा है कोई, इसका नाम है सीजर गियर, ठीक है। उसके अलावा ये मंगवाया मैंने इसका। अब ये क्या चीज़ है मैं आपको दिखा देता हूँ, मतलब काफ़ी सारी चीज़ें मंगवाता रहता हूँ मैं। ये देखो, ये भाई खोलता हूँ मैं इसको, ये देखो ये मैंने इसका कार्बोरेटर मंगवाया इसके लिए। ये देखो ये ब्रांड न्यू कार्बोरेटर है, बजाज जेन्युइन कार्बोरेटर है, देख रहे हो ये देखो। और भाई ये सारे पुर्जे ना लाने में हालत खराब हो जाती है भाई। हमारे अजय भाई ARB unboxing जो है ना, उसके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वहाँ पे आपको डिटेल वीडियो मिल जाएगी। देखो ये रहा पूरा डिटेल ब्रांड न्यू कार्बोरेटर है ये। और ये क्यों डाल रहे हैं हम? ताकि गाड़ी के अंदर एक अच्छा फ्लो आए, गाड़ी बहुत अच्छे चले, गाड़ी लंबे टाइम तक के लिए चले, ठीक है, इसलिए हम कार्बोरेटर चेंज कर रहे हैं। तो आते हैं वापस अपनी गाड़ी पर। एक सबसे बड़ी खास बात मैं आपको बता देता हूँ, ये जो गाड़ी है इसके अंदर जो क्लच प्लेटें लगती है, जो पुरानी वाली डिस्कवर गाड़ी आती है ना 135 125, उसकी क्लच प्लेटें लगती है। इसमें दिखा देता हूँ मैं, देखो ये रही, ये जो क्लच प्लेटें होती हैं ये पुरानी वाली डिस्कवर वाली प्लेटें इसमें होती हैं। ये देखो ये पुरानी वाली, और ये भी मैंने जेन्युइन डाली है, ऐसा नहीं है लोकल है। ये देखो मैं एक भी पुर्जा गाड़ी में लोकल नहीं डालता हूँ, ओरिजिनल डालता हूँ। ये देखो ये सारी की सारी प्लेटें ओरिजिनल डली हुई हैं, देख रहे हो, एकदम ब्रांड न्यू जेन्युइन क्लच प्लेटें हैं। ये देखो क्लच प्लेटें, प्रेशर प्लेट एकदम ब्रांड न्यू जेन्युइन है। और सबसे बड़ी बात इसका हब सेंटर ये भी जेन्युइन है, आप देख रहे हो। ये देखो आप यहाँ पर निशान दे रखा है, और ये देखो यहाँ पर है, ये पूरा जेन्युइन डला हुआ है, ठीक है। इसका सेंटर भी जेन्युइन डाला है। और तो और मैंने इसके अंदर सीजर गियर भी नया डाला है ताकि कोई भी लापरवाही ऐसी ना हो, क्योंकि इसके सीजर गियर की हालत बहुत ज़्यादा खराब हो गई थी। अब इतना सारा काम कर रहे हैं तो भाई गाड़ी के इंजन के अंदर तो मजा आएगा ही आएगा। बाकी थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है क्योंकि इंजन में चैम्बर पुराने होते हैं। अगर हम किसी भी इंजन को फिट कर रहे हैं और बहुत पुरानी गाड़ी है तो उसके पुराने इंजन में ज़्यादा खर्चा आता है, क्योंकि गाड़ी के अंदर वो परफॉर्मेंस निकालने में बहुत ज़्यादा सामान को चेंज करना पड़ जाता है। ठीक है, रही बात गाड़ी को फ्लो लाने की, तो भाई जो इसकी पूरी कंप्लीट अभी वीडियो बनेगी, कोशिश तो यही है कि वीडियो बने इसकी, सारा सामान जब नया आ जाएगा तो हम इसकी पूरी वीडियो YouTube पे डालेंगे और Instagram पे भी मैंने कुछ कुछ रील्स इसकी डाल रखी हैं, शायद आप Instagram में मुझे जाके फॉलो कर सकते हो। अगर आपके मन में कोई बाइक को लेके, इस बाइक को लेके, या आपके पास कोई 15 साल पुरानी, 10 साल पुरानी बाइक है और आपके मन में कोई डाउट है तो आप मेरे से क्लियर कर सकते हो। पहला आपके मन में डाउट ये आ रहा होगा यार ये 15 साल पुरानी गाड़ी है, बंदा इसे क्यों ठीक करा रहा है। तो बता देता हूँ, देखो यार जरूरी नहीं है कि हम जो हमारी थिंकिंग है, जो उसके अकॉर्डिंग जो चीज़ें चल रही हैं वो उसके अकॉर्डिंग हम इस गाड़ी को ना ठीक कराएं। कुछ कुछ लोग होते हैं जिनके इमोशंस बहुत ज़्यादा अटैच होते हैं, वो स्ट्रांग होते हैं बहुत ज़्यादा, वो हर चीज़ के लिए तैयार हो जाते हैं। तो भाई तो फाइनली ये वीडियो बनाने का मेरा एक ही मकसद था, अगर आपके मन में कोई डाउट है, पुरानी गाड़ी आपके पास खड़ी है, 10-15 साल पुरानी है और आपके बहुत ज़्यादा प्यारी गाड़ी है, तो आप उसमें काम कराओ या नहीं कराओ, मतलब कामयाब हो पाएगी नहीं हो पाएगी। देखो बता देता हूँ, अगर ढंग का बंदा है, ढंग का काम कर रहा है और ओरिजिनल पुर्जा डाल रहा है तो 100% वो गाड़ी कामयाब हो जाएगी। बस केयरिंग के आपके ऊपर होता है, केयरिंग मतलब सर्विस आप टाइम से कराओगे या नहीं कराओगे। खर्चा तो देखो यार होता ही है, एक पुरानी गाड़ी जितने की आपने ली थी उसका 20-30% तो गाड़ी में अमाउंट लग ही जाता है आराम से, अगर गाड़ी की कंडीशन बहुत ज़्यादा खराब होती है तो। वैसे तो इसमें काफ़ी सारी दिक्कतें हैं, बट मैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में किसी से शेयर करूंगा, ठीक है। और इससे ओके होने के बाद मैं इसकी Instagram पे, यूट्यूब पे वीडियो डालूंगा, Instagram पे भी डालूंगा, ठीक है। तो इस वीडियो को मैं एंड करता हूँ क्योंकि मैंने को सोचा कि यार आपके साथ चीज़ें शेयर करनी जरूरी है बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye, take care.